हेलो दोस्तो दिस इस सुन्दर सिंग मेरा अगीन हाउटो हिंदी के यूटुब चैनल में आप सभी का स्वागत है मैंने कल एक रिक्वेस्ट वीडियो बनाया था जिसमें आप सभी लोग को बताया था तो आप मसे हमारे कुछ यूटुब सब्सक्राइबर ने पूछा था कि मोबाइल फॉन पर हम लोग अपने इमेज से कैसे फोटो बनाएं गालता है तो हमारे वो Google आधान पर हमारे छोंग क्रे नहीं रहते हैं जिसPeur हम लोता низ कि होती तो क्या होगा चाहें तो उसको आनेवाले second साल चालिस साल बाद भी देख सकते हैं और हो सकता है आप लोग कहीं घुमने गए हों और आप लोग ने अपने mobile phone से बहुत सारी photos को capture किया हो और आप लोग उस journey की एक PDF file बनाना चाहते हैं तो वो भी आप लोग कैसे बना सकते हैं और अगर आप लोग के WhatsApp में बहुत सारी images हैं और आप लोग उन सबी images को एक साथ एक PDF file में बनाना चाहते हैं तो वो भी आप लोग कैसे कर सकते हैं तो अगर आप लोग जानना चाहते हैं इसको कैसे करना है तो फिर आप लोग इस वीडियो को लास्तक्का देखते रहिए तो अपने mobile phone का इस्तेमाल करते हुए फोटो से PDF file बनाने के लिए सबसे पहले आप लोग करना क्या होगा आप लोग आजए ही अपने mobile phone पे और जो भी आप लोग यह वीडियो देख रहे हैं आप लोग को इस वीडियो के टैटल पे क्लिक करना है और जैसे आप लोग टैट सकते हैं और भी यहाँ पर आप लोग को बहुत सारी जानकारी जो है वो PDF से related मिल जाएगी उसके बाद आप लोग को नीचे को स्क्रॉल करना है तो यहाँ पर आप लोग को यह वाला वीडियो भी मिल जागा जिसमें आप लोग बताया गया है कि आप लोग अपने computer laptop को इस् लुए जर्ट में यह वाली application जो आजाएगी आप लोग अपने mobile phone पे इस application को download कर लेजिए, install कर लेजिए, आप लोग चाहें तो अपने mobile phone पे Google Pay Store खोल लीजिए और वहाँ पर direct इस application को search कर सकते हैं, search करने के बाद आप लोग इस application को अपने mobile phone पे download कर लेजिए, install कर अब आप लोग को क्या करना है अपने mobile phone से अगर image से आप लोग PDF फाइल बनाना चाहते हैं तो आप लोग को यहाँ पर से यह plus पर क्लिक करना है तो जैसे आप लोग इस plus पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप लोग के पास दो option आजाते हैं पहला option आप लोगों को मिलता है Choose Template का, इसके बारे में हम लोग बाद में बात करेंगे, फिलाल हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर से New Document पर क्लिक कर लेंगे, तो मैं यहाँ पर से New Document ले लेता हूँ, New Document लेने के बाद यहाँ पर से देखिए हमारे उसमें एक नया Google Document खुल गया है, अब आप लोग क्या करना है, इस Document में इमेज को लेकर आना है, इमेज को लाने के लिए यहाँ पर आप लोग के पास एक Plus का Option आता है, आप लोग यहाँ पर से Plus पर क्लिक कर लेजिए, तो जैसी आप लोग यहाँ पर से Plus पर क्लिक करेंगे, तो यहाँ पर आप लोग को कुछ Option मिल जाते हैं, आप लोग को Link का Option मिलता है, Image का Option मिलता है, Table का Option मिलता है, Horizontal Line का मिल जाता है, तो अभी हम लोग इसके बारे में बात करेंगे, सबसे पहले आप लोग क्या करना है, इस Document में इ Image को लेकियाना है, तो Image को लाने के लिए आप लोग यहाँ पर से Image पर क्लिक कर लेजिए, Image पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप से पूछ रहा है कि क्या Image आप लोग अपने Camera से Capture करना चाहते हैं, अगर आप लोग capture करके Image अपलोड करना चाहते हैं, तो आप लोग यहाँ आप लोग अपने किसी notes की photo ले रहे हूं, आप लोग हाथो हाथ notes की photo भी ले सकते हैं, और अपनी PDF फाइल भी बना सकते हैं, मैं यहाँ पर से select करता हूं, from photos को, तो मैं यहाँ पर से photos कर लेता हूं, और उसके बाद यहाँ पर से हमारे उसमें gallery खुल जाएगी, तो आप लोग यहाँ पर से अपने इस step को undo करना चाहते हैं, तो यहाँ पर आप लोग के पास option आजाता है, undo का, आप लोग यहाँ पर से इस पर click कर लेजिए, तो मैं यहाँ पर से क्या करना चाहरा हूं, यहाँ पर से जो यह PDF फाइल बनाऊंगा, इसका मैं एक title रखना चाहरा हूं, तो तो यहां पर से यह बीच माग है, अगर आप लोग इसको format करना चाते हैं इस text को, तो आप लोग यहां पर से text को format भी कर सकते हैं, आप लोग यहां पर से text को पहले select कर लिजिए, मैं यहां पर से इसको press करता हूँ, और उसके बाद यहां पर से select all कर देता हूँ, और उसके बा से प्लस में क्लिक कर लिजी और उसके बाद इमेज पर करना होगा फिर आप लोग को यहां पर से सलेक्ट करना होगा कि आप लोग इमेज कहां से ले रहे हैं तो मैं फोटो से ले रहा हूं और हम लोग यहां पर से फोटो जहा हूँ ले ले लेते हैं मैंने इसको सलेक्ट कर ल समय यह facility हम लोग को मिल जाए कि हम लोग multiple photo इसमें add कर पाएं तो फिलाल मैं यहाँ पर से कुछ photo इसमें add कर लेता हूँ तो यह देखिये इस document में मैंने कुछ photo वो डाल दी है अब आप लोग को क्या करना होगा अगर इसको PDF फाइल बनाना चाहते हैं तो PDF फाइल बनाने के लिए आप लोग क्या करना होगा यहांपर से पहले इसको save कर लीजिए जैसी आप लोग यहांपर से इसको save कर लेंगे save करने के बाद यहाँ पर अगर आप लोग इस document का नाम रखना चाहते हैं तो आप लोग यहाँ पर से untitled document का नाम रख सकते हैं आप लोग इस पर click किजिए और इसका नाम रख दीजिए तो मैंने यहाँ पर से इसको rose gallery select कर दिया है लिख दिया है अब मैं आपर से ok पर click करता हूँ तो यहाँ पर से इस document का जो नाम है वो rose gallery हो गया अगर आप लोग यहाँ पर से इसको back भी करना चाहते हैं तो back कर सकते हैं तो यहाँ पर आप लोग के उसमें document जो है उसके बाद यहाँ पर आप लोग के पास आता है save as का और save as में आप लोग को click करना होगा तो जैसी आप लोग यहाँ पर से save as पर click करेंगे तो यहाँ पर आप लोग इसको किस format में save करना चाहते हैं तो आप लोग को यहाँ पर बहुत सारे format मिल जाते हैं अगर आप लोग इसको word document करना चाहते हैं तो word document कर लिजिए, PDF करना चाहते हैं तो PDF कर लिजिए, अगर आप लोग यहां पर से open document format करना चाहते हैं, जो भी आप लोग यहां पर से इसको करना चाहते हैं, आप लोग उस format में कर सकते हैं, फिलाल हमारा जो मकसद है वो है PDF document का तो मैं यहाँ पर से PDF document को select कर लेता हूँ और उसके बाद यहाँ पर से ok पे click कर लेता हूँ तो यह देखे रोस gallery.pdf file हमारे उसमें आ गई है हम लोग ने multiple images से एक PDF file बना लिए है अपने mobile phone का इस्तिमाल करते हुए तो अगर आप लोग इस document को देखना भी चाते हैं तो आप लोग यहाँ पर से google drive पे भी जाएंगे तो google drive पे भी आप लोग का यह जो document है PDF file यहाँ पर से आप लोग के उसमें आ जाएगी तो अगर आप लोग अपने google drive पे इसको देखना चाते हैं आप लोग इस पे click करेंगे Google Drive पे और उसके बाद यहां पर से आप लोग के Google Drive पे यह जो फाइल है वो आ गई होगी अब अगर आप लोग इसको डाउनलोड करना चाहते हैं तो डाउनलोड करने के लिए यहां पर आप लोग को तीन डॉट मिलेंगे टॉप राइट करनर पर आप लोग यहां पर से इस पर क्लिक कर लिजिए और उसके बाद यहां पर आप लोग के पास एक उप्षन आता है डाउनलोड का आप लोग यहां पर से डाउनलोड पर क्लिक कर लिजिए यहाँ पर आप लोगो डाउनलोड मिलेगा, आप लोग डाउनलोड पर क्लिक करेंगे और जैसी आप लोग डाउनलोड पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप लोगों से लिखा हुआ One item will be downloaded, see notification for details तो आप लोग यहां पर से notification पाएंगे तो यहां पर यह देखें फाइल जो है वो download हो रही है और जैसे यह download होती है तो फिर आप लोग इस फाइल को जैसे मरजी चाहें वैसे use कर सकते हैं और यह जो फाइल है यह देखें मैं यहां पर से इसको खोल लेता हूँ यहां पर से पूछ रहा है किस के साथ खोलना चाहते हैं तो मैं यहां पर से फाइल के साथ जाता हूँ जस्ट वन पर जाता हूँ और यह फाइल जो हमारे mobile phone पर खुल जाएगी डाउनलोड में आ गए हम और यहां पर से आप लोग अपनी PDF फाइल जो है वो देख सकते हैं तो यह देखिए आप लोग के mobile phone पर जो PDF फाइल है वो successfully download हो चुकी है अब अगर आप लोग चाहें तो इस फाइल को कैसे भी use कर सकते हैं आप चाहें तो इसको Facebook से, WhatsApp से जैसे भी share करना चाहें इस document को तो यह जो document हम लोग ने बताया था Rose Gallery के नाम से यह यहां पर आ गया है docs.google.com मा आएंगे और अपने उसी account से login करेंगे जिस account से आप लोग ने अपने mobile phone पर login किया था और PDF फाइल बनाए थी तो आप लोग यहां पर से इस फाइल को इसमें access कर सकते हैं और अगर edit करना चाहते हैं तो यहां पर से अपने mobile phone, computer laptop से भी इसको edit कर सकते हैं और अगर आप लोग Google Drive पर आएंगे तो Google Drive पर आप लोग की जो PDF फाइल से हुई थी वो यहां पर आप लोग की PDF फाइल जो हो मिल जाएगी लेकिन आप लोग को उसी account से login करना होगा तो ऐसा करके आप लोग अपने mobile phone का इस्तेमाल करते हुए एक image से चाहें तो एक image से PDF बना सकते हैं multiple image से चाहें तो multiple image से PDF फाइल बना सकते हैं तो अगर आप लोग को इस वीडियो अच्छा लगा और आपके काम आया तो यहां पर like बटन में किलिक करकर इसको जरू like करना और comment box में मुझे लिखके बताना कि आपको इस वीडियो कैसा लगा और अगर आप लोग के कोई सवाल है या फिर सुझाओ हैं तो भी आप मुझे नीचे comment box में लिखकर पूर सकते हैं या फिर बता सकते हैं और ऐसे ही computer, internet, mobile, web और technology से सम्बंदित लेटस tips and tips and tutorials और how to video देखने के लिए आप हमारा how to Hindi YouTube चैनल अभी तुरन सब्सक्राइब कर लेजिए और सब्सक्राइब कर लिया है तो बगल में गं लोग को बताऊंगा कि आप लोग कौन कौन सी apps को कैसे कैसे इस्तिमाल कर सकते हैं तो मतलब how to use app के नाम से एक नई playlist आएगी उस playlist में आप लोग मुझे नीचे comment box में लिखके बताएए कि आप लोग को कौन सी app के बारे में जानना है कि उसको कैसे इस्तिमाल कर सकते हैं thank you for watching buy and take care देखतर ही है सिकतर ही है how to Hindi